दिली में पानी की किलत को लेकर राजनीती में सरगर्मी देच हो चुकी है राजनीती चरम स्टीमा पर पहुँँच गई है आandelी नाम आदमी पार्टी की दिली सरकार और बिजेपी के बीच जमकर आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है इस पानी की संकट को लेकर विजेपी अब काफी आख्रोश में डजर आ रही है विजेपी के अध्याच विरेंद्र सच्च देवा ने जल मंत्री अतीशी के विवादित बयान पर पलटवार करते वे कहा कि जल मंत्री पाइक विलाइनों में रिस्ताओच छीक करने और पानी की जोरी रोपने के वजाए आरोप की राजनीती में फसी पड़ी है इस दौरान उन्होंने कहा कि पास दिल्ली में पानी की किलत का एक बड़ा कारण पानी की बरबादी भी है जिस पर लगाम लगाने से दिल्ली से जल समस्या दूर हो सकती है CM अर्विंद केजरिवाल सिरकार के लापरवाही और ब्रश्टाचार के कारण दिल्ली में पानी की समस्या गंवी रूप से घर कर ली है साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि अगर दिल्ली में पानी की समस्या पर बिचार नहीं किया गया तो दिल्ली के अलग-अलग बावद स्थान पर भाजबा की कारी करता विरोध प्रदर्शन करेंगे इस दौरान बिजेपी के सांसतों ने दिल्ली के विविन 14 जगा पर जल संकट को देखते वे ब्रश्णाचार के खिलाब प्रदर्शन किया था और मटका फोल कर संकट और केजरी बाल सरकार के खिलाब भी प्रदर्शन किया था